Hello friends, welcome back again in Technical Gyan. Friends, technical Gyan में आज बात करेंगे कि हमारा तीन किलोवाट का कोई geyser है तो उसके लिए हमें अगर MCB सेलेक्ट करनी होगी, कितने Ampere का MCB सेलेक्ट करेंगे। तो यूजुअली जो हमारे geyser घरों में हाउस अप्लायंस यूज होते हैं geyser, वो हमारे सिंगल फेस के होते हैं और two kilowatt, three kilowatt या फाइव किलोवाट मैक्सिमम यूज होते हैं। तो थ्री किलोवाट का geyser का अगर हमें MCB सेलेक्ट करना है तो पहले हमें उसकी कैपेसिटी के साथ में उसके Ampere कलेक्ट करने पड़ेंगे, मीन्स कितने Ampere वो लोड लेगा। तो हम पहले उसका Ampere ले लेते हैं। पावर is equal to होता है वोल्टेज इंटू करंट, तो हमें करंट निकालना है। पावर हमें तीन हज़ार वाट दिया हुआ है और वोल्टेज दो सौ बीस होगा सिंगल फेस का। तो जब हम इसे निकालेंगे तो तेरह पॉइंट तिरसठ Ampere हमारा करंट आ जाएगा। मीन्स जो geyser तीन किलो वाट का है वो तेरह पॉइंट तिरसठ Ampere करंट लेगा, मीन्स उसका रनिंग करंट रनिंग करंट है। अब हमें होगा क्या, कोई भी हमारा हाउस हो होल्ड या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है उसमें twenty five percent safety factor लेते हैं। वो इसलिए लेते हैं कि कभी हमारा geyser में कोरोजन होता है या वोल्टेज कम हुआ तो Ampere ज़्यादा हो जाएंगे, इसलिए कि उस पर हमारी डिवाइस पे कोई इफेक्ट ना हो। तो जब Ampere ज़्यादा होगा तो MCB ट्रिप हो जाएगी। तो इससे क्या होगा कि हम एक्स्ट्रा कुछ amperes twenty five percent safety factor electrical appliance में पहले से ले लेते हैं। तो अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट लेंगे तेरह पॉइंट तिरसठ का तो हमारा थ्री पॉइंट फोर Ampere होगा। टोटल Ampere हम निकालेंगे तो सेवनटीन Ampere हमारा हो जाएगा। सेवनटीन Ampere होने से फ़ायदा क्या है, थर्टीन Ampere में तीन Ampere साढ़े तीन Ampere और ऐड होने से जब भी हमारा वोल्टेज का लेवल कम होगा तो करंट हमारा ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। तो इसलिए हम क्या है सेफ्टी फैक्टर ऐड कर लेते हैं ताकि हमारा जब भी करंट वोल्टेज कम हो और करंट ज़्यादा हो तो हमारा MCB ज़्यादा कैपेसिटी का लगाएंगे तो वो लोड को बियर कर पाए। अब हमारे पास जो टोटल करंट आ गया वो सत्रह Ampere आ चुका है। तो अब हम सत्रह Ampere के हिसाब से ही करें मार्केट में जो हमारी MCB होगी उसको सिलेक्शन करेंगे। तो हम मार्केट में जैसा कि हमारा ग्राफ दिख रहा है कि MCB यहाँ पे है, उस MCB की जो रेटिंग यहाँ दी गई है two ampere, six ampere, ten, sixteen, twenty and twenty five and thirty two ampere. तो हमारे पास जो इस ती, तीन किलो वाट का geyser है इसकी सेवनटीन Ampere तो हमारी रनिंग एम्पियर्स आ ही रहे हैं टोटल Ampere. तो अगर हम इसमें देखेंगे तो इसके लिए जो सुटेबल MCB होगी वो ट्वेंटी Ampere की होगी, क्योंकि अगर सिक्सटीन Ampere लेते हैं तो वो हमारा ओबियस सी बात है कम एम्पियर्स है और हमारा जो geyser ले रहा है वो सत्रह साढ़े सत्रह Ampere ले रहा है। तो इसके लिए हमें सुटेबल जो MCB होगी वो ट्वेंटी Ampere की होगी। तो फ्रेंड्स जो geyser की सप्लाई हमेशा होती है वो MCB से होते हुए हमारे जो पावर पॉइंट वहाँ पे होगा, स्विच और सॉकेट लगा होगा, वो उस पर जाएगी, उसके बाद geyser पे जाएगी। पर अल्टीमेटली जो हमारा करंट का मेजर करता है, जो करंट पे ओवरलोड की कंडीशन से होगा या शॉर्ट सर्किट होगा, जो ट्रिपिंग होगी वो MCB के थ्रू होगी। इसलिए हमेशा MCB की की रेटिंग को सेलेक्ट किया जाता है उस geyser के रनिंग Ampere से अबव कैपेसिटी का। तो इसलिए MCB यहाँ ट्वेंटी Ampere का सेलेक्ट किया जाएगा कि इन केस geyser में अगर हमारा geyser सत्रह Ampere वहाँ करंट ड्रॉ कर रहा है, कुछ हुआ geyser में हमारा वोल्टेज कम आए या जब हमारा कुछ टाइम के बाद हमारे geyser में स्केल फॉर्मेशन होने लगता है, स्केल फॉर्मेशन होगा तो भी हमारा एम्पियर ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो उस टाइम पे क्या होगा, हमारी MCB ट्रिप करने लगेगी। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, सत्रह एम्पियर से ज़्यादा की जो MCB मार्केट में होती है हम उसे सेलेक्ट करते हैं। तो ट्वेंटी एम्पियर ये सूटेबल एम्पियर है आपको, जो अगर ट्वेंटी एम्पियर का हमारा MCB रहेगा तो geyser में अगर कभी भी कोई अब नॉर्मल एम्पियर बढ़ते भी हैं तो उससे कोई ट्रिपिंग नहीं होगी हमारी MCB पे और geyser हमारा स्मूथ फंक्शन करेगा। तो इसलिए इस तरीके से हम MCB या किसी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस का सिलेक्शन करते हैं इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में। तो आपके यहाँ भी कोई इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में कोई होम अप्लायंस है तो जब भी उसकी रनिंग एम्पियर निकाल लेंगे, चाहे सिंगल फेज़ का हो या थ्री फेज़ का, उसके बाद हम क्या करते हैं उससे एबव ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा या हमेशा डेढ़ ampere one point five time से ज़्यादा एम्पियर का सिलेक्शन करते हैं, उससे ऊपर जाकर डिवाइस को हम सेलेक्ट करते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो में नए लॉजिक और नए टेक्नोलॉजी के साथ, नए डिवाइस के साथ, नए अप्लायंस के साथ। और तब तक के लिए नमस्कार।